इस साल इंटरमीडिएट में परीक्षा देने वाले वैसे विद्यार्थी जिनका विषय गृह विज्ञान है, उनके लिए विशेष रूप से एक गेस प्रश्न सेट यहाँ दिए गए हैं। इस सेट में कुल 25 प्रश्न होंगे और ये पच्चीसों प्रश्न आपके परीक्षा को ध्यान में रखते हुए बनाए गए हैं। और यह प्रश्न यदि आप सॉल्व करते हैं तो आप निश्चित रूप से आप अपने परीक्षा में बेहतर से बेहतर अंक हासिल कर सकते हैं। तो आइए इस प्रश्न को हम देखेंगे। देखने से पहले एक बात आपको हम फिर बता देना चाहते हैं कि आप इसे अन्यथा नहीं लें और यह मेरा वीडियो अंत तक देखने के बाद पसंद आए तो आप निश्चित रूप से मेरे यूट्यूब चैनल को यहाँ सब्सक्राइब भी करने की सोच रखें, सब्सक्राइब करें और अच्छा लगे तो आप शेयर भी चाहें तो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ प्रश्न जो दिए गए हैं। इस प्रश्न में जो सबसे पहला प्रश्न लिया गया है कि हार्मोन्स के प्रमुख कार्यों को लिखें। अगर इसके बाद हम देखते हैं यहाँ दूसरे प्रश्न में तो देखेंगे प्रसवोपरांत देखभाल के विभिन्न जो पहलू हैं उस पहलुओं के बारे में आपको लिखना है कि प्रसवोपरांत देखभाल के विभिन्न पहलुओं को लिखें। फिर आप तीसरे प्रश्न की बात करेंगे तो यहाँ दिया गया है गर्भावस्था में मुख्य रूप से कौन-कौन से पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता होती है, तो इन पौष्टिक तत्वों के साथ-साथ इसके वर्णन करने की बात है कि इसका वर्णन भी करें। इसके बाद अगर हम प्रश्न देखते हैं तो इस प्रश्न में आपको मिलेगा जैसे चौथे नंबर प्रश्न है कि भोजन का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इसके बारे में आपको वर्णन करना है, इसके महत्व को दर्शाना है। तो इसके हर एक प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यहाँ इस चौथे प्रश्न के बाद अगर हम पांचवें प्रश्न की बात करें तो देखेंगे किशोरावस्था के लिए आप आहार आयोजन किस प्रकार करेंगे। एक आहार के रूप में जो तालिका होता है उस तालिका को प्रस्तुत करने की बात है कि उस तालिका को प्रस्तुत करें। फिर आप यहाँ छठे नंबर प्रश्न को देखेंगे तो छठे प्रश्न में जैसे है कि विकास के विभिन्न क्षेत्रों में गृह विज्ञान का क्या महत्व है, वर्णन करने की बात है कि इसका वर्णन करें। इसके बाद हम सातवें प्रश्न की बात करें तो वहाँ देखेंगे कि आहार आयोजन क्या है, आहार आयोजन को प्रभावित करने वाले जो अलग-अलग तरह के कारक होते हैं तो उसके विभिन्न कारक कारकों को लिखने की बात है कि विभिन्न कारकों को लिखें। और इस तरह से सातवें प्रश्न खत्म होने के बाद अगले पन्ने में देखेंगे कि आठवें प्रश्न है कि बच्चों को क्रेच में रखने से जो बच्चे होते हैं उन्हें क्रेच में रखा जाता है तो उसके क्या लाभ होते हैं, इस लाभ को लिखना है। फिर आप नौवें नंबर प्रश्न की बात करें तो यहाँ देखेंगे कि बच्चों में असमर्थता के क्या कारण होते हैं, उस कारणों को लिखना है। पुनः आप यहाँ दसवें प्रश्न की बात करेंगे कि दसवें प्रश्न में जो दिया गया है कि भारत में खुले में शौच समस्या का जो आज भी खुले में शौच समस्या बनी हुई है तो इसका समाधान क्यों मुश्किल है, उस मुश्किल परिस्थितियों को लिखेंगे। और इसके बाद अगले पन्ने में देखेंगे कि ग्यारह नंबर प्रश्न है कि एक नवजात शिशु की देखभाल आप किस प्रकार, यहाँ जो नवजात शिशु होता है उसकी देखभाल आप किस प्रकार से करेंगे, इसके बारे में आपको जिक्र करना है। पुनः आप यहाँ बारहवें प्रश्न की बात करें तो देखेंगे कि बच्चों के शारीरिक विकास को, जो बच्चे के शारीरिक विकास होते हैं उसको प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों को लिखें। तो जो जो भी विभिन्न कारक हैं उस कारकों का जिक्र करना है। और तेरह प्रश्न है कि उपभोक्ता के क्या अधिकार हैं। उपभोक्ता समझ रहे हैं कि उपभोक्ता के अधिकारों को लिखना है। फिर यहाँ कि खरीदारी करते समय उपभोक्ता को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, इसके बारे में आपको लिखना है। नेक्स्ट पन्ने में देखेंगे कि चौदह नंबर प्रश्न है कि जल प्रदूषण से क्या समझते हो, और इसके बाद जल को शुद्ध करने के लिए विभिन्न विधियों का उल्लेख करना है, विभिन्न विधियों को लिखने की बात है कि विभिन्न विधियों को लिखें। फिर आप पंद्रह नंबर प्रश्न की बात करें तो यहाँ पंद्रह नंबर प्रश्न में देखेंगे कि घरेलू बजट क्या है, और इस घरेलू बजट में परिवार की जो बजट होता है कि परिवार की बजट बनाते समय किन किन बातों का ध्यान हो यहाँ रखने की बात है कि घरेलू बजट बनाते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखने की बात आता है, किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। इसके बाद आप सोलह प्रश्न देखें तो यहाँ चेक के बारे में जिक्र किया गया है कि चेक कितने प्रकार के होते हैं और चेक द्वारा भुगतान करने के क्या-क्या लाभ होते हैं। तो चेक से जो भुगतान किया जाता है उससे क्या-क्या लाभ होता है, उस लाभों को दर्शाना है, उस लाभों का वर्णन करना है। और अगले पन्ने में फिर आते हैं तो अगले पन्ने में देखेंगे कि सत्रह क्वेश्चन है कि शिशुओं के वस्त्र का चुनाव जो होता है आप किस प्रकार से करेंगी। तो शिशुओं के वस्त्र का चुनाव करने की बात है कि आप वस्त्र का चुनाव किस प्रकार से करेंगे। अठारह प्रश्न है कि एक किशोरी के लिए परिधान जो होते हैं तो उस परिधानों के चुनाव में किन-किन बातों को यहाँ जो चुनाव करते हैं तो वैसे चुनाव में किन-किन बातों को ध्यान रखना पड़ता है, इन तमाम बातों का जिक्र करना है आपको। फिर यहाँ उन्नीस नंबर प्रश्न देखेंगे कि धब्बे छुड़ाने की प्रमुख विधियों, जो भी धब्बे होते हैं कपड़ों में तो उस कपड़े में धब्बों को छुड़ाने की प्रमुख विधियों का उल्लेख करना है कि किस किस विधि के माध्यम से धब्बों को छुड़ा सकते हैं। अगले पन्ने में फिर यहाँ देखें बीस नंबर प्रश्न जो है कि वस्त्रों का सामाजिक और जो वस्त्र हम पहने हुए हैं आप पहनते हैं तो उसका सामाजिक और मनोवैज्ञानिक महत्व क्या है, उस महत्व का जिक्र करना है। पुनः आप यहाँ इक्कीस नंबर प्रश्न की बात करें तो यहाँ देखेंगे शरीर में जल के प्रमुख जो कार्य हैं उस कार्यों को लिखना है कि जल का कौन कौन सा कार्य है शरीर के हिस्से में, उस कार्य का ज़िक्र करना है। फिर 22 नंबर प्रश्न देखेंगे कि एक रोग प्रतिरोधक सारणी को बनाने की बात की गई है कि एक रोग प्रतिरोधक सारणी को बनावें तो इस सारणी को बनाएँगे और इसके बाद फिर आप अगले पन्ने की बात करें तो अगले पन्ने में देखेंगे कि तेईस नंबर प्रश्न है कि पोषक तत्व क्या है और पोषक तत्व जो है इसके प्रमुख जो कार्य हैं इस कार्यों को लिखना है कि पोषक तत्व क्या है और इसके प्रमुख कार्यों को लिखें। और चौबीस नंबर प्रश्न जो है कि दाग या धब्बे को कितने भागों में, यहाँ दाग और धब्बा जो होता है उसे कितने भागों में बांटा गया है, उस प्रत्येक भागों को लिखना है। फिर आप पच्चीस नंबर प्रश्न जो अंतिम प्रश्न होगा कि व्यय को प्रभावित करने वाले जो तत्व होते हैं तो व्यय को प्रभावित करने वाले विभिन्न तत्वों को लिखें और इस तरह से आपके पच्चीसों प्रश्न अति महत्वपूर्ण है। आप इसे, इस पूरे वीडियो को देखने के लिए आप सब, आप सभी को एक बार पुनः धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।